अगर आप इंडिया में तीन करोड़ रुपए दस साल में नहीं कमा सकते तो भाई ऑस्ट्रेलिया आ जाए, ऑस्ट्रेलिया आपके लिए बेस्ट है। ये मैंने उन भाइयों के लिए भी बता दिया जिनकी इंग्लिश कमज़ोर है, जो पढ़े लिखे नहीं है, जिनकी एजुकेशन बैकग्राउंड बिल्कुल लो है, मान लो वो पाँचवीं पास है, छठी पास है, सातवीं पास है, तो उनके लिए भी अपॉर्चुनिटी है ऑस्ट्रेलिया में, वो अपना Hello welcome back to my YouTube channel guys. आज हम बात करने वाले हैं कैसे आप आपके tourist visa को work visa में, प्रोटेक्शन वीज़ा में, इन दोनों वीज़ा में कैसे बदलवा सकते हैं। आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी, पिछली जो हमारी वीडियो थी वो tourist visa to student visa थी, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे हम tourist visa को अपने work visa में, प्रोटेक्शन वीज़ा में, जिसे रिफ्यूजी वीज़ा भी बोल देते हैं, हम ऑस्ट्रेलिया में कैसे कन्वर्ट करवा सकते हैं। तो ये सब कुछ जानने के लिए आपको वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखना होगा। इस वीडियो में आपको ये भी पता चलेगा अगर आप tourist visa पे आ जाते हैं, जिन भाइयों की इंग्लिश कमज़ोर है, कैसे वो भी ऑस्ट्रेलिया रह सकते हैं विदाउट आइल्स, बगैर कोई आइल्स किए, बगैर कोई पीटी करे आप यहाँ ऑस्ट्रेलिया में रह सकते हैं। मैं आपको रास्ता भी बताऊंगा कैसे रह सकते हैं और tourist visa पे आने के बाद ऑस्ट्रेलिया। हाँ जी, सबसे पहले बात कर लेते हैं हम इंडिया से जो भाई आ रहे हैं जिनकी इंग्लिश बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, वो आइल्स या पीटी में बैंड नहीं ले सकते, पर यहाँ पे tourist visa पे तो आ सकते हैं। उनका कोई रिलेटिव उनको बुला लेता है यहाँ पे, या उनका कोई जानकार उनको बुला लेता है, या वैसे वो उनका पीछे से बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग है तो उस बिहाफ पे वो अपना tourist visa लगवा के एक बार ऑस्ट्रेलिया तो आ सकते हैं, पर वो वैसे यहाँ पे रहेंगे कैसे, उसका मैं एक प्रॉपर वे बताने वाला हूँ आपको। लीगली तौर पे आप कैसे यहाँ ऑस्ट्रेलिया में रह सकते हैं। जैसे कि आप मान लो यहाँ पे tourist visa पे आ गए हो, tourist visa पे आने के बाद आपको करना क्या है, tourist visa पे आने के बाद आपको रिफ्यूजी वीज़ा बोलते हैं, जिसको हम प्रोटेक्शन वीज़ा भी बोल देते हैं, वो अप्लाई करना है। अब आप पूछोगे भाई वो कैसे अप्लाई होएगा, उसको अप्लाई करने का मैं आपको प्रॉपर प्रोसीजर बता रहा हूँ। उसके लिए ना आपको कोई आइल्स में बैंड चाहिए, ना कोई और ज़्यादा रिक्वायरमेंट है कि मेरे को ये भी फिल करना पड़ेगा, मेरे को ये भी फिल करना पड़ेगा, उसके लिए कुछ नहीं करना है। एक प्रोटेक्शन वीज़ा डलता है जिसकी कॉस्ट आपकी लगभग लगभग साढ़े चार हज़ार ऑस्ट्रेलियन डॉलर के करीब है। आप इस वीज़ा को डाल सकते हैं। ना ही इस वीज़ा को डालने के लिए आपको आइल्स की बैंड्स की ज़रूरत है, ना ही किसी और चीज़ की ज़रूरत है। इस वीज़ा के लिए अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे tourist visa पे आने की ज़रूरत है। अगर आप यहाँ पे tourist visa पे आ जाते हो, आप बैंड नहीं ले सकते, आप इंग्लिश में कमज़ोर हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। आप यहाँ पे आके अपना प्रोटेक्शन वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। प्रोटेक्शन वीज़ा की आपकी फीस होगी पैंतालीस सौ डॉलर। पैंतालीस सौ डॉलर ऑस्ट्रेलियन डॉलर में ये मैं बोल रहा हूँ, इंडिया का आप हिसाब लगा सकते हैं, दो से ढाई लाख के करीब आपका खर्चा आने वाला है ये, अगर प्रोटेक्शन वीज़ा यहाँ पे आप ऑस्ट्रेलिया में आके अप्लाई करते हैं। चलो भाई, हम यहाँ पे tourist visa पे आ गए हैं, अब हमें प्रोटेक्शन वीज़ा डालना है। प्रोटेक्शन वीज़ा में हम कितनी ड्यूरेशन तक यहाँ रह सकते हैं। प्रोटेक्शन वीज़ा की फाइल जैसे ही आप tourist visa से प्रोटेक्शन वीज़ा की फाइल डालते हो, उस फाइल को खुलने में ही साढ़े चार से पाँच साल का टाइम लगता है। साढ़े चार से पाँच साल, यानी ये कम से कम ड्यूरेशन बोल रहा हूं मैं, इससे पहले आपकी फाइल खुल ही नहीं सकती। अगर इससे पहले आपकी फाइल नहीं खुल सकती, जैसे ही आप tourist visa पे यहाँ पे आए, आपने प्रोटेक्शन वीजा अप्लाई किया, आपका वीजा आने में तो टाइम मिलेगा। जैसे ही आप tourist visa से प्रोटेक्शन वीजा डाल रहे हैं, कंप्यूटर ऑटोमेटिकली ही आपका computer generated bridging visa A generate कर देता है। ऑटोमेटिकली ये आपका जनरेट होएगा। जब तक आपका प्रोटेक्शन वीजा नहीं आ जाता तब तक ये आपके पास वैलिड वीजा होगा और इस पे आपके अनलिमिटेड वर्क राइट्स आ जाते हैं प्रोटेक्शन वीजा पे। जैसे ही आपका ये प्रोटेक्शन वीजा का ब्रिजिंग वीजा ए जनरेट होएगा, उसके बाद आप लीगली australia में रह सकते हैं जब तक आपके प्रोटेक्शन वीजा का रिजल्ट नहीं आएगा। और प्रोटेक्शन वीजा के रिजल्ट आने का मैंने मिनिमम टाइम कितना बताया आपको, साढ़े चार साल। साढ़े चार साल में आपका प्रोटेक्शन वीजा का रिजल्ट आएगा। ठीक है भाई, आपका साढ़े चार साल में प्रोटेक्शन वीजा का रिजल्ट आ गया। उसके बाद क्या, जैसे ही आपका साढ़े चार से छह साल के इन बिटवीन आपका प्रोटेक्शन वीजा का रिजल्ट आएगा। अब साढ़े चार साल बाद या छह साल बाद आपका प्रोटेक्शन वीजा का रिजल्ट आ गया। अगर आपका केस जेन्युइन है इंडिया में, आप पे पहले अटैक हुआ है इंडिया में, आपके पास पुलिस की रिपोर्ट की कॉपी है, तो उसके बाद आपको ये प्रोटेक्शन वीजा इशू कर देते हैं कि आप इंडिया में रहने के लिए सेफ नहीं हो, इसलिए आपने प्रोटेक्शन वीजा डाला है। अब मान लो भाई आप पे तो किसी ने अटैक भी नहीं किया था इंडिया में और आप सेफ भी थे, आपने वैसे ही यहाँ पे आके प्रोटेक्शन वीजा डाला है, तो उसमें क्या होएगा? उसमें कुछ नहीं होएगा। आपका साढ़े चार से छः साल के बाद वीज़ा रिजेक्ट हो जाएगा कि भाई हमें ये नहीं लगता कि आपको इंडिया में खतरा था क्योंकि आपने इनफ हमें एविडेंस नहीं प्रोवाइड किए। बट अब उन साढ़े चार से छः सालों में जो आप ब्रिजिंग वीज़ा ए पे रह के आपने यहाँ पे टाइम स्पेंड किया है, उसमें आप अच्छा खासा यहाँ पे australia में पैसा इकट्ठा कर लेते हैं। अब साढ़े चार से छः साल की मैं ऑन एन एवरेज कह देता हूँ, यहाँ पे लगभग लगभग तीस लाख के करीब हर कोई यहाँ पे इंडिया के हिसाब से जो तीस लाख की अमाउंट है साल की सेव कर लेता है अपने खर्चे वगैरह निकाल के। ये अमाउंट सेव करने के लिए आपको छः दिन, हफ्ते में छः दिन काम करना होता है। हफ्ते में छः दिन आपको आठ से दस घंटे काम करना होगा, कम से कम आठ से दस घंटे बोल रहा हूं मैं, दिन का काम करना होगा। तो उसके बाद आप इजीली हर साल इंडिया में अपनी तीस लाख रुपए की सेविंग भेज सकते हैं। तीस लाख आपका एक साल का हो गया। आप यहाँ पे प्रोटेक्शन वीजा पे रहे कितने साल? साढ़े चार से पाँच साल। साढ़े चार से पाँच साल का अब आप हिसाब लगा ले, आपने साढ़े चार से पाँच साल में कितने रुपए कमा लिए हैं यहाँ पे। हाँ जी, तो ये साढ़े चार से पाँच साल में आपकी सेविंग सेविंग डेढ़ करोड़ रुपए होगी अगर आप australia में टाइम स्पेंड कर लेते हैं। वो, वो मैं खाली आपको सेविंग बोल रहा हूँ, जो आपके खर्चे थे वो आपने यहाँ पे निकाल ही लिए हैं। ऑन एन एवरेज तीस लाख आप साल का भेज रहे हो, तो आपके पाँच साल बाद आप इंडिया में डेढ़ करोड़ रुपए दे चुके हो। अब डेढ़ करोड़ रुपए काफी बड़ी अमाउंट होती है इंडिया के हिसाब से। आप ऐसे सोचोगे डेढ़ करोड़ कहने में डेढ़ करोड़ लगता है, मैं आपसे ये पूछता हूं आप इंडिया में रह रहे हो कितने टाइम से, क्या आपने पांच साल में डेढ़ करोड़ रुपया कमाया है?
अगर कमाया है तो यहाँ पे आना आपके लिए वर्थ नहीं करता। अगर आपकी इतनी इनकम नहीं है पाँच साल में डेढ़ करोड़ रुपए की सेविंग, तो आप भाई ऑस्ट्रेलिया आ जाएँ tourist visa पे और यहाँ पे आके प्रोटेक्शन वीजा में चेंज करा लें। अब मेरे भाई ये सोच रहे होंगे भाई चलो ठीक है, हमने tourist visa से अपना प्रोटेक्शन में चेंज करा लिया, ना हमें आईएल्स की जरूरत पड़ी ना कुछ पड़ी, और हमारा बाद में रिफ्यूज़ हो गया साढ़े चार से पाँच साल के बाद, क्योंकि हमारा केस जेन्युइन नहीं था रिफ्यूज। उसके बाद क्या हम दो नंबर हो जाएंगे यहाँ पे? नहीं भाई, आप दो नंबर नहीं होगे। उसके बाद भी मैं आपको रास्ता बता रहा हूँ। उसके बाद डलेगी आपकी एमआरटी। एमआरटी में क्या है कि जो आपको डिसीजन दिया है इन्होंने, एम्बेसी ने, आप एम्बेसी के ही ऊपर केस कर रहे हो कि भाई मैं ना आपके डिसीजन से खुश नहीं हूँ तो मेरी फाइल को दोबारा रिव्यू में डाला जाए, तो आप एमआरटी डाल देते हैं। फिर से एमआरटी का रिजल्ट आने में कितना टाइम लगता है? तीन से चार साल। तीन से चार साल में आपका एमआरटी का रिजल्ट आएगा। एमआरटी का रिजल्ट आने के बाद क्या होएगा कि आपका एमआरटी का रिजल्ट आएगा तीन से चार साल में। पाँच साल पहले ही आप प्रोटेक्शन वीजा के ब्रिजिंग वीजा ए पे गुजार चुके हो यहाँ पे, और उसके बाद आप तीन से चार साल आप एमआरटी पे स्पेंड कर दोगे। टोटल कितना हो गया आपका? पांच उसके, चार इसके, नौ साल। नौ साल की आपकी कितनी इनकम होगी ऑस्ट्रेलिया में? लीगल तौर पे मैं ये आपको बता रहा हूँ, लीगल तौर पे आप यहाँ ऑस्ट्रेलिया में कितना टाइम रह गए हो? लीगल तौर पे आप ऑस्ट्रेलिया में नौ साल रह गए हो प्रोटेक्शन वीजा पे और एमआरटी पे। एमआरटी यहाँ पे जब आप आ जाते हैं यहाँ के लोकल लॉयर से मिलके ये सब कुछ आप मैनेज कर सकते हैं और इसका कोई ज़्यादा खर्चा नहीं है। लॉयर आपसे सिर्फ और सिर्फ तीस से चालीस हजार रुपये लेगा आपके इस प्रॉपर प्रोसीजर के लिए, प्रोटेक्शन वीजा के लिए। और ये आपका जो एमआरटी का प्रोसीजर है, नौ साल तक आप ऑस्ट्रेलिया में एक नंबर में रह गए हैं। अगर आप नौ से दस साल, जो मैंने आपको प्रोसीजर बताया tourist visa पे, एमआरटी पे और ये प्रोटेक्शन वीजा पे, इन दोनों वीज़ों पे रह के अगर आप यहाँ पे नौ से दस साल काम कर लेते हैं, आपके पास आपकी सेविंग सेविंग आपकी बचत बचत तीन करोड़ रुपए होगी, तीन करोड़ रुपए। अगर आप इंडिया में दस साल में तीन करोड़ रुपए कमा सकते हैं तो भाई ऑस्ट्रेलिया ना आए, आपका वहाँ पे अच्छा जमा हुआ है काम, आप वहीं पे ही करें। हाँ जी, इसके बाद बात कर लेते हैं, अगर आप यहाँ पे tourist visa पे आ जाते हैं उसके बाद आप work visa में कैसे चेंज कराएं। work visa में चेंज करवाने के लिए आपकी थोड़ी बहुत एजुकेशन होनी ज़रूरी है। work visa के लिए आपको क्या चाहिए, आप इंडिया में जिस फील्ड से आपने स्टडी की है, हाँ जी, मान लो आप इंडिया में टीचिंग कर रहे हैं या बैंक में जॉब कर रहे हैं या आप कोई और काम कर रहे हैं, मान लो आपने बीटेक किया, आपने कोई इंजीनियरिंग की जॉब कर रहे हैं या आप कोई भी छोटी मोटी जॉब कर रहे हैं, मान लो आपने ऑटोमोटिव मैकेनिक का कोर्स, जो गाड़ियों के मैकेनिक होते हैं उनका कोर्स इंडिया में किया है और इंडिया में कोर्स करने के बाद आप वहां पे जॉब कर रहे हो अपने ही फील्ड में, जैसे मान लो टोयोटा में, हुंडई में, किसी भी एजेंसी में आप एक जॉब कर रहे हो वहां पे इंडिया में जॉब करते हुए आपको दो साल का एक्सपीरियंस हो गया आपकी जॉब करते हुए, और दो साल का आपने आईटीआई में इसका डिप्लोमा या कुछ भी किया हुआ है, आपने दो साल की ऑटोमोटिव में स्टडी की हुई है और दो साल का आपको टोयोटा या हुंडई या किसी भी कंपनी में एक्स वाई जेड में आपको एक्सपीरियंस हो जाता है और दो साल की सैलरी आपके अकाउंट में आई हुई है, दो या एक साल, दो साल हो तो बहुत बढ़िया है, अगर एक साल हो वो भी चलेगा। तो आपकी ये सैलरी आई हुई है, आपने आपकी फ़ील्ड में इंडिया में स्टडी की हुई है और आपने आपकी फ़ील्ड में ही जॉब की हुई है। तो ऑस्ट्रेलिया क्या कहती है, हमें स्किल्ड वर्कर की ज़रूरत है, जिनके पास स्किल है। जैसे आप लोग हैं, अगर आपने आपकी फ़ील्ड में स्टडी करके आपने कोई टीचिंग का एक्सपीरियंस आपके पास आपके पास ये मैकेनिक का एक्सपीरियंस है गाड़ियाँ ठीक करने का, और आपकी सैलरी अकाउंट में पेड है, तो आप ऑस्ट्रेलिया के work visa के लिए एलिजिबल हो। आप चाहे तो उस work visa को इंडिया से भी लगा सकते हैं, और या फिर यहाँ पे tourist visa पे आने के बाद आपके tourist visa को work visa में चेंज करवा सकते हैं ईजिली। तो ये सिंपल सा प्रोसीजर है। किसी भी फील्ड में अगर आपने स्टडी की है और उस फील्ड में आपको एक साल का एक्सपीरियंस है और एक साल के एक्सपीरियंस में आपके अकाउंट में आपकी सैलरी पेड है, तो आप tourist visa से ईजिली work visa में चेंज करा सकते हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया को स्किल्ड वर्कर की बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरत है। हाँ जी दोस्तों, तो इसी व्लॉग को हम यहीं पे ही एंड करते हैं। ये मैंने आपको प्रॉपर प्रोसीजर बता दिया है कैसे आप आपके वीज़े को चेंज करवा सकते हैं यहाँ पे। हाँ जी, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपके एक सब्सक्राइब से मेरे को बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी इंफॉर्मेशनल वीडियोस आगे से आगे लेके आता रहूं। और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thank you so much guys.